नमस्कार, रेनू की रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज रेनू की रसोई में हम बना रहे हैं स्पाइसी चिली पनीर। ये एक चायनीज़ कुजीन है, जिसमें जो हमें सामग्री लगेगी वो सामने लिखी हुई है, इसकी सामग्री सारी। और सबसे पहले पनीर को काट लेते हैं। और पनीर आप देखिए, हम ट्रायंगल शेप्ड काट रहे हैं, त्रिकोण के आकार का हम इसमें पनीर को काट रहे हैं। सारे पनीर हमारे कट चुके हैं और पनीर में अब हम डस्टिंग करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले इसमें नमक डाल रहे हैं। नमक डालने के बाद हम इसमें काली मिर्च पाउडर को डालेंगे। ये हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून, आधी चम्मच हमने इसमें काली मिर्च पाउडर डाल लिया और एक बड़ा चम्मच हम इसमें कॉर्नफ्लावर मिलाएँगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जितने भी पनीर के पीसेज हैं उसमें सभी में ये मिक्सचर अच्छे से लग जाए और उसकी एक पतली सी लेयर उसमें आ जाए। इसे, इससे जो हमारा पनीर है वो जब बहुत अच्छा कुरकुरा क्रिस्पी बनेगा और उसमें एक नमकीन सा स्वाद भी रहेगा नमक, नमक के कारण जब हम उन्हें फ्राई करेंगे। आप देख रहे होंगे ये सब में एक पतली सी लेयर कॉर्नफ्लावर और काली मिर्च की आ गई है। बिल्कुल गरम तेल में हमने अपना पनीर को डाल देना है। ध्यान रखिए इसमें तेल को बिल्कुल गर्म होना है, हल्के तेल में नहीं, तेल बिल्कुल धुआँ छोड़ता हुआ हो उसमें हमने पनीर डाल देना है और उन्हें बिल्कुल हिलाना नहीं है। पनीर को भी पकने दीजिए और हिलाना बिल्कुल नहीं है। अब आप पनीर को पलटा लेंगे। आप देख रहे होंगे लाइट ब्राउन कलर आने लगा है, पनीर ने अपना कलर चेंज कर दिया है। पनीर को और भी अच्छा कलर देने के लिए हम इसमें पनीर को एक बार इसी उसमें निकाल लेंगे, जो इनका अभी कलर है इसमें हम इनको अभी पनीर को निकाल कर छान लेंगे और अपने तेल को फिर से बहुत तेज गर्म होने देंगे। तेज गर्म होने के बाद जब हमारा प-, हम पनीर को दोबारा से उसमें फ्राई करेंगे, इससे हमारे क-, जो पनीर है उसका कलर बहुत अच्छा आएगा और वो दिखने में भी बहुत अच्छा दिखता है। तो हम यही करने वाले हैं अभी। अपने पनीर को हम छान लेंगे पहले, अच्छे से पनीर को छान लेना है, उसका जो तेल है वो एक्स्ट्रा वो निकल जाए। और गैस को, बर्नर को आप बिल्कुल बंद नहीं करेंगे, तेल को फिर से गर्म होने देंगे, क्योंकि पनीर डालने के ये कोई भी चीज़ डालने पर तेल एकदम से ठंडा भी हो जाता है। तो अब जब ये ठंडा तेल है, अब हम इसे गर्म करेंगे और फिर से अपनी पनीर को इसमें डालेंगे तो जो पनीर का जो कलर है वो एक्चुअल कलर बहुत अच्छा वो सामने निखर कर आएगा। अभी देख रहे हैं आप, सफ़ेद सफ़ेद हमें पनीर दिख रहा है, पर हम इन्हें दोबारा तलेंगे, गैस बंद नहीं करनी है।
अब हम लहसुन, शिमला मिर्च, प्याज और अदरक इनको काट लेते हैं। बारीक हमने काट लिया है। अदरक चॉप्ड अदरक है, लहसुन है, शिमला मिर्च है और प्याज है। ये हमने काट लिए हैं। और साथ में हमने लिया है दो बड़े चम्मच से कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर में हम चार पाँच चम्मच पानी मिला लेंगे या छः सात चम्मच भी आप मिला सकते हैं, मतलब उसकी मात्रा देखते हुए आप उसे अब मिक्स कर लीजिए। एक घोल जैसा हमें उसका बनाना है। ये देखिए, आपको पनीर दिख रहे होंगे सामने जो हमने फिर से तल लिए थे और उनका कलर काफ़ी अलग हो गया था। एक बर्तन हमने चढ़ा लिया है चूल्हे पर और उसमें दो बड़े चम्मच हमने तेल डाला है। तेल को गर्म होने देते हैं अच्छे से। और आपको मैं पनीर दिखा रही थी, ये देखिए, ये हमने दोबारा से फ्राई किए हुए थे। पहले के फ्राई किए हुए में और अभी मैं दोबारा से फ्राई किए हुए में इतना अंतर आ जाता है। आप देखिए, उसका कलर बिल्कुल निखर जाता है। ये हमने शिमला मिर्च काटी हैं, ये भी आप देखिए बहुत छोटे नहीं काटे हैं, बड़े पीसेस काटे हैं। कोशिश कीजिए इन्हें भी ट्रायंगल काटें। प्याज हमने काटा है, प्याज भी हमने ट्रायंगल शेप्ड काटा है। आप देख रहे होंगे ये छोटा पीसेस नहीं ले, छोटा पीस नहीं करना है प्याज का, वो भी बड़े बड़े ही पीस हमने कर रखे हैं, शिमला मिर्च के भी और प्याज के भी। अब हमको इसमें सॉसेज जो चाहिए वो आपको दिखा दूं। हमें इसमें सबसे पहले चाहिए टोमेटो केचप, ये है। साथ में हमें चाहिए विनेगर और ये सोया सॉस और ये लाल मिर्च की पेस्ट। लाल मिर्च जो हमारे पास होती है, लाल मिर्च, उन्हें थोड़ी देर पानी में सोख करके रखा हुआ था और उनको फिर मिक्सी में चला लिया है। आप देख रहे होंगे सीड भी इसमें दिख रहे हैं। अब हम इसमें, हमारा तेल हो चुका है तो हम इसमें गार्लिक डाल देते हैं और साथ ही साथ हमने इसमें लहसुन भी ऐड किया हुआ है। तो हम अपने गार्लिक लहसुन को डाल के इसमें हम जिंजर पेस्ट भी थोड़ी देर बाद मिला लेंगे। हमारा लहसुन अच्छे से भुन गया है तो प्याज और जिंजर पेस्ट हम साथ ही में डाल रहे हैं। आप अलग-अलग भी डाल सकते हैं, पर जिंजर एकदम से जल जाता है। ये हमने डाल दिया है अदरक और प्याज। आप देख रहे होंगे प्याज को हम हिला रहे हैं ताकि जो ये अपनी लेयर्स है ये छोड़ सके। हम अपनी कलछी से उसे हिला रहे हैं और अपने पेन को भी हिला रहे हैं। इससे जो प्याज की लेयर्स हैं वो एक एक करके खुलने लग जाती हैं। एक तो हीट मिलती है उन्हें, हीट के कारण वो खुद ब खुद खुलते हैं, दूसरा हम उन्हें हिला भी रहे हैं। अब आप देख रहे होंगे प्याज काफ़ी हद तक लेयर्स सबकी निकल चुकी हैं और गर्म से वो चटक रहे हैं। लह, अब इसमें हम शिमला मिर्च मिला लेते हैं और इन्हें भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये रेड चिली पेस्ट जो हमने बनाया हुआ था, ये हम इसमें मिला देते हैं। चिली पेस्ट आप अपने स्वाद के अनुसार रखिए। मुझे कुछ तीखा ज़्यादा पसंद है तो हम तीखा बना रहे हैं। और आज इसका स्पेशलिस्ट है मेरा छोटा भाई चिली पनीर का। तो आज मेरे भैया की हेल्प से मैं ये बना रही हूँ। आज अपने भाई को मैं असिस्ट कर रही हूँ इसमें। तो हमने इसमें चिली पेस्ट थोड़ा ज़्यादा रखा हुआ है क्योंकि हमें तीखा पसंद है। आपको तीखा ना पसंद हो या कम पसंद हो, उसके अनुसार आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। वैसे इसका नाम ही स्पाइसी चिली पनीर है तो थोड़ा बहुत तो ये तीखा होगा ही। क्या यम्मी कलर आ रहा है। बहुत ही सुंदर हमारा चिली पनीर दिख रहा है। ये हमारा गया विनेगर इसमें और ये हम डालेंगे इसमें सोया सॉस। मात्रा आप देख ही रहे होंगे। और ये हमने टोमेटो केचप डाला है। टोमेटो केचप हमने थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया है। और ये काली मिर्च पाउडर। काली मिर्च पाउडर अगर आपको नहीं पसंद है तो मत डालिए, क्योंकि हम ऑलरेडी उसमें काफ़ी स्पाइसी हम रेड चिली पेस्ट यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आपको वो नहीं पसंद है तो आप मत डालिए और उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए सभी चीज़ों को। एक चीज़ और ध्यान देने वाली है, अगर आपकी चिली पनीर ज़्यादा ही स्पाइसी हो गई हो, मिर्च वाली हो गई हो तो आप उसमें हनी मिला सकते हैं। इसमें हम नमक ऐड कर देते हैं अब। और नमक डाल दिया है हमने तो साथ ही पनीर भी हम इसमें डाल देते हैं। और इन्हें भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं आपको बता रही थी, अगर आपका चिली पनीर में स्पाइस ज़्यादा हो गया हो, ज़्यादा तीखा हो गया हो तो आप उसमें थोड़ा सा शहद यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि ये इसका टेस्ट थोड़ा सा मीठा भी, क्योंकि हम सॉस भी यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा तीखा मीठा इसका स्वाद होता है। और इससे जो तीखापन है हनी डालने से वो बैलेंस हो जाएगा। पर ये हनी वाला कॉन्सेप्ट हर जगह मैं यूज़ नहीं करती, चिली पनीर में स्पेशली यूज़ करती हूँ। कॉर्नफ्लावर जो हमने लिया था, वो हम पहले एक चम्मच हमने डाल दिया है, फिर इसको मिक्स करके फिर एक चम्मच हम और इसमें मिक्स करेंगे। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर का जो पेस्ट है और ले लेते हैं। देखिए, बिना किसी एडेड कलर के, बिना किसी ज़्यादा मसाले के, स्पाइस के हम इसको बना रहे हैं। ये बहुत अच्छा टेस्ट में भी आ, बनता है और बहुत ही स्वादिष्ट भी दिखता है। सर्विंग बाउल में हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। ध्यान रखिएगा, चाइनीज़ जो होता है उसे ज़्यादा पकाया नहीं जाता है। यम्मी, कितना सुंदर दिख रहा है, आप देख सकते हैं। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा चिली पनीर। और।